हालांकि ये फिल्म 100 करोड़ कमाने में तो कामयाब रही, लेकिन इसे सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रोल किया गया और इस फिल्म के डायलॉग्स तो सिर्फ मीम्स बनकर रह गए। वहीं फिल्म race 3 को तो देखकर यही लग रहा था कि अब रेस फ्रेंचाइजी जो है वो समाप्त होने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं है। फिल्म मेकर्स race 4 को बनाने की पूरी योजना बना चुके हैं और शायद प्रोड्यूसर्स रेस के घोड़े यानी कि सैफ अली खान को race 4 में लीड रोल देने के लिए भी तैयार हैं। फैंस के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी होगी, लेकिन अभी इसका कोई official स्टेटमेंट या फिर अनाउंसमेंट नहीं आया है। खैर, अगर ये सारी बातें सच होती हैं तो race 4 सैफ अली खान के बॉलीवुड करियर को पुनर्जीवित करने में एक अहम भूमिका निभा सकता है। एक्टर पिछले 5-7 सालों से कोई भी हिट फिल्में नहीं दे पाए। हालांकि उन्होंने काम बहुत सारी फिल्मों में किया, जैसे शेफ, बाजार, कलाकांडी, लेकिन बॉक्स ऑफिस में ये सारी फिल्में कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई। आपको क्या लगता है, race 4 में सैफ अली खान को वापस आना चाहिए या फिल्म मेकर्स को किसी नए एक्टर को आजमाना चाहिए? आप हमें ज़रूर बताएं। इस फिल्म की और ग्लैमरस दुनिया की नई अपडेट्स के साथ हम जल्द वापस आएंगे। Till then, have a safe time.